हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। इंग्लिश की क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा, पंद्रह क्वेश्चन जो एग्जाम में आया है उसका सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको मिलेगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी आप देख सकते हो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। अब बोलोगे तुम्हें ईमेल क्यों करें, या फिर insta I D at the rate I Mithun Singh पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, और ट्विटर आईडी भी सेम ही है और टेलीग्राम आईडी भी सेम है। अब मैं ये सारी जानकारी आपको पर्सनल डिटेल क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि वन टू फाइव का पीडीएफ मुझे अच्छा वाला पीडीएफ मिला नहीं है। किन्हीं के पास अगर है तो पीडीएफ बनाकर अच्छे से अगर भेज सकते हो तो आज रात में ही मैं इसका जो सॉल्यूशन है वो आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप वन टू फाइव की तैयारी कर रहे थे और उसी का सॉल्यूशन आपको देखना था तो नीचे वन टू फाइव जरूर लिखें और पेपर जरूर भेज दें। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी वगैरह आपको दिख ही रही होगी। तो चलिए सिक्स टू एट का जो सीरीज फाइव है या वी है, जो भी आप इसे पढ़ो, उसके इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। सिक्स टू एट में जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो हम लोग शुरू करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पहला सवाल आपके सामने ये है, which of the following language skills of English have been ignored in government schools in India. यानी कि सरकारी स्कूलों में जो है इंग्लिश में इंग्लिश की कौन सी स्किल बच्चों को नहीं सिखाई जाती है या फिर नहीं अप्लाई की जाती है, वो आपसे पूछा गया था। Reading, writing, writing speaking, writing listening या लिसनिंग या स्पीकिंग। तो देखिए बच्चों को इंग्लिश तो टीचर बोलकर सुनाने से रहे, ये तो होता नहीं है, और बच्चों से इंग्लिश बोलने के लिए भी नहीं बोला जाता है। बच्चों को सिर्फ क्वेश्चन आंसर लिखा दिया जाता है, ग्राम ग्रामर के कुछ रूल्स बता दिए जाते हैं। तो ऐसे में इसका सही जवाब होगा बच्चों को लिसनिंग और स्पीकिंग की एबिलिटी नहीं मिलती है। याद रखना, इग्नोर पूछा गया यानी कि नॉट वाला आंसर सही होगा, जो आंसर नॉट से डेडिकेटेड हो, नेगेटिव हो, वो सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। एंटोनिम बताना है यानी कि नेगेटिव बताना है एम्बिजियस का। तो देखिए एम्बिजियस मतलब होता है ब्लर, यानी कि जो सीधा सीधा साफ साफ ना दिखे, और इसका क्लियर आंसर क्या हो जाएगा, क्लियर ही इसका राइट आंसर है, आप ऐसे ही समझ लो। क्लियर यानी कि जो साफ सुथरा दिखता हो, क्लियरली विजिबल हो। चलिए आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, द इनडायरेक्ट स्पीच। देखो यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच आपसे पूछा गया था। सवाल क्या है, he said to me what is your name. अब आपको इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना था। तो देखिए उसने मुझसे कहा, तब व्हाट इज योर नेम, तो आप बोलोगे he asked me what was my name was. तो इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, सी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अब देखो ये पैसेज है, पैसेज को अगर आप ध्यान से पढ़ते ना तो पैसेज से जो भी चार या पांच क्वेश्चन पूछे गए थे सारे जवाब आपको मिल जाते। बिल्कुल एक ही लाइन में अगर आप वर्ड को भी कनेक्ट करके पढ़ते तो सही जवाब आपको मिल चुका होता। फिलहाल पहले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। What has made our planet a global village, यानी कि हमारे धरती को, हमारे ग्रह को जो है ग्लोबल विलेज किसने बना दिया है। तो देखो यहाँ पे आंसर है, मैं आपको सीधा सीधा दिखा देता हूँ। देखो global village due to the ongoing information revolution, यानी कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बढ़ी है ना उसके कारण से हम लोग आगे बढ़े हैं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, देखो वन लाइन में आंसर छिपा हुआ था, सिर्फ आपको डॉट को जो है कनेक्ट करने की जरूरत थी, बट कोई बात नहीं, 20 का सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ेंगे। 35, what does the expression blueprint of life. देखना, मुझे याद है टेंथ में मैं शर्मा गैस पेपर खरीदा था, तो उसमें ना ब्लू प्रिंट लिखा हुआ होता था। तो ब्लू प्रिंट का मतलब होता है किसी चीज़ की प्लानिंग करना, है ना। तो प्लानिंग अगर आप करोगे तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शंस में ढूंढोगे तो आपको देखिए ऑप्शन सी में मिलेगा detail plans and scheme for life, है ना, यानी कि सही प्लान और जो स्कीम है आपके लिए वो सही जवाब था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। What has empowered us to change the pattern of life. आपकी जो लाइफ है उसका पैटर्न चेंज किस वजह से हो पाया है। देखो मैं आपको सीधा इसका जवाब दिखा देता हूं, यहां से देख लो, ये पैसेज रहा ना, यहां से आप देख पाओगे जो आपका ग्लो, जो बायोलॉजिकल रिवोल्यूशन हुआ है वो आपकी वजह से हुआ है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन 36 का क्या सही जवाब होगा, 36 का जवाब हो जाएगा ए नंबर, यानी कि बायोलॉजिकल रिवोल्यूशन की वजह से आपके लाइफ का पैटर्न चेंज हुआ है। Question number 37, where has the revolution in science failed to impact, यानी कि साइंस हम लोगों का जो है इंपैक्ट नहीं डाल पाया है, कहाँ फेल हो गया है ये। तो देखिए साइंस और टेक्नोलॉजी ने बहुत सारी चीज़ें बढ़ा दी है और हमारा लाइफ को, आपके लाइफ को, मेरे लाइफ को ईजी बनाया है, लेकिन वॉर जो है ना इसे अभी तक एलिमिनेट नहीं कर पाया। देखो ये चारों ऑप्शन को अगर आप ध्यान से पढ़ोगे ना, कहीं पे अभी आपको पूरे पैसेज में सोशियो कल्चर का एक वर्ड नहीं मिलेगा, पॉवर्टी यानी कि गरीबी का एक वर्ड नहीं मिलेगा, सोशियो इकोनॉमी इनइक्वालिटीज़ के बारे में कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ वॉर के बारे में बताया गया है। इतना भी अगर आप सेंस लगाते तो आपका सही जवाब हो जाता, ऑप्शन सी सही है। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। What is the most striking feature of last millennium. तो देखो इसका पहला लाइन को अगर आप पैसेज को पढ़ोगे ना तो आपको इसका जवाब मिल जाएगा। यहाँ से देखो आप, यहाँ से आप देख पाओगे, पहला लाइन को पढ़ लो, पहले लाइन में ही इसका जवाब है। क्या है, branch of science and technology. Option में ढूंढो आपको जवाब मिल जाएगा। कहाँ आया जवाब, यहाँ से देख लो, ये देखो, ये जवाब क्या होगा, 38 का ए सही हो जाएगा। Remarkable progress in science and technology, 38 का क्या जवाब होगा, ए इज राइट आंसर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। What is meant by the phonetics. Phonetics किसे बोलते हैं? देखिए फोनेटिक्स मतलब होता है, जैसे अभी मैं आपसे बोल रहा हूं, आप अपने घर वालों से बात करते हो, तो फोनेटिक का मतलब क्या हो जाएगा, ऐसे साउंड को बोला जाता है फोनेटिक, जहां पे आप करेक्टली जो है चीज़ों को रिप्रेजेंट कर पाते हो। म्यूजिक वाली तो बात होगी नहीं और वर्ड वाली बात को फोनेटिक बोलते नहीं है। फोनेटिक मतलब होता है साउंड। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, सिस्टमेटिक ढंग से आप किसी चीज़ को बोलते हो, है ना, तो ए आपका सही जवाब होगा। Question number 40, the productive skill in language learning, यानी किसी लैंग्वेज को अगर आप सीखते हो तो उसका प्रोडक्टिव स्किल क्या होना चाहिए। तो ये बहुत ही आसान सा सवाल है, गूगल में भी आप टाइप करके देखोगे तो आपको शायद जवाब सही मिल ही जाएगा, बट प्रोडक्टिव स्किल ये होता है किसी भी लैंग्वेज को सीखने का कि आप उस लैंग्वेज को बोल पाएँ। पहली क्राइटेरिया क्या होती है, आप उस स्पीक स्पीकिंग जो है उस लैंग्वेज की कर पाओ। सेकेंडली, आप उसकी जो है लैंग्वेज को अच्छे से उसके स्क्रिप्ट में, जैसे कि इंग्लिश की स्क्रिप्ट क्या है रोमन, तो रोमन में आप चीज़ों को लिख पाओ। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, प्रोडक्टिव स्किल, ऑप्शन 40 का ए सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The focus is on using language rather than analysing of language, यानी कि लैंग्वेज को सीखने पे जोर दिया जा रहा है, एनालिसिंग, एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं है, ग्रामर सिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो है सिर्फ और सिर्फ बातचीत करने के लिए जो है कम्युनिकेटिव अप्रोच के लिए जो है चीज़ों को किया जाता है। जैसे कि कोई फॉरेनर आकर हिंदी अगर बोल पा रहा है, इसका क्या मतलब है, उसने ना हिंदी की ग्रामर सीखी, ना ही उसे लैंग्वेज का वो अच्छे से समझा, बट सिर्फ वो जो है चीज़ों को दोहराकर सिर्फ बातचीत करने के लिए कम्युनिकेटिव अप्रोच को लेकर आया। तो ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। बहुत सारे लोगों ने डायरेक्ट अप्रोच लगाया होगा, बिल्कुल आपका गलत है। 42 देखो, एलोन एलोन ऑल एलोन, इसका क्या, किसका एग्जाम्पल है? तो देखो आपने हिंदी में अनुप्रास अलंकार पढ़ा होगा। अनुप्रास अलंकार को अगर आप इंग्लिश में कन्वर्ट कर दो तो दैट्स कॉल एलिटरेशन। इसका मतलब होता है जब कोई एक साउंड बार बार रिपीट हो तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, डी, यानी कि D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। What is the similar word of atrocity? Atrocity का मतलब देखो होता है बहुत ही क्रूएल होना। बचपन में आपने क्रूएल वर्ड पढ़ा होगा, उसी का सिनोनिम्स है एट्रोसिटी। एट्रोसिटी मतलब किसी को बहुत ही निर्मम तरीके से मार देना या फिर प्रताड़ित करना। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है सिमिलर वर्ड, यानी सिनोनिम्स पूछा गया है, तो क्या हो जाएगा, डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं, साय मतलब शर्मीला ये भी नहीं होगा, ग्लूमी भी नहीं होगा, बार बाबेरेटी इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Which figure of speech has been used in the sentence, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच का यूज किया गया है? The camel is the ship of the desert. देखो ये मेटाफर है, यानी कि जहाज जो ऊंट है वो जहाज की तरह यूज होता है मरुस्थल में, तो यहाँ पे ऊंट तो जहाज है नहीं, ये एक मेटाफर है, बोलचाल की भाषा में बोल दिया जाता है। जैसे कि आप बोल देते हो सौ सोनार की एक लोहार की, तो ये क्या है, एक मेटाफर है। मेटाफर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। आखिरी सवाल है, एमोरेस, एमोरेस जो है ये पोयम है, एक्चुअली एक आपको एमोरेस का मतलब पूछा गया है। तो देखिए एमोरेस का मतलब होता है कामुक होना। टू बी प्रिसाइज अगर मैं बोलूँ कामुक होना तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा, वार होना नहीं, पेट्रोटिक यानी कि देशभक्ति, रिलीजियस यानी कि धर्म के बारे में बातचीत की जा रही है, तो सही जवाब हो जाएगा लव, यानी कि पैशनेट होकर अगर आप लव करते हो तो एमोरस उसको बोला जाता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, option A. By the way video यहाँ तक अगर आपने देख ली है तो नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखें ताकि मुझे पता चल सके कि वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है। अगले किस सब्जेक्ट का सॉल्यूशन आप देखना चाहते हो नीचे कमेंट करके उस सब्जेक्ट का नाम जरूर लिखें। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को शेयर करें, साझा करें, उन तक पहुंचाएं और लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें चैनल को। Thank you so much for watching this video. Have a good day.